हे गाइस, मैं हूं Sachin Nigam और आज की इस वीडियो पे हम बात करने वाले हैं कि क्या Kang the Conqueror Ant-Man and the Wasp Quantumania के एंड में मर चुका है। शॉर्ट आंसर है यस और लॉन्ग आंसर के लिए पूरी वीडियो देखना, बहुत कुछ बताने वाला हूं, मजा आने वाला है इस वीडियो के अंदर। तो गाइस, मैं हूं Sachin Nigam, let's begin this video. सबसे पहले हमें जाना पड़ेगा Ant-Man and the Wasp Quantumania के अंदर वापस से और हमें याद करना पड़ेगा कि kang the conqueror क्या कह रहा था। बेसिकली हमें पता चला है पोस्ट क्रेडिट सीन को देखने के बाद में, बाय the way मेरी पोस्ट क्रेडिट सीन की वीडियो यहाँ पे आपको मिल जाएगी। उस पोस्ट क्रेडिट सीन के अंदर हमें पता चला है कि kang the conqueror के जो वेरिएंट है, जो कि हमने Ant-Man and the Wasp Quantumania में देखा है ना, ये एक्चुअली में एक्साइल किया हुआ था। एक्साइल क्यों किया हुआ था ये तो हमें नहीं पता है, बट ये हम जानते हैं कि इसको एक्साइल किया गया था council of kangs की तरफ से। council of kang में हमें तीन वेरिएंट देखने को मिलते हैं जो कि मेन मेरे ख्याल से काउंसिल को चला रहे हैं। हालांकि सारे के सारे kang the conqueror के जो वेरिएंट है वो अपने में यूनिक है और अपनी अपनी पावर जो है वो होल्ड करते हैं, बट तीन वेरिएंट हमें ऐसे देखने को मिले जो कि एक्चुअली में इस काउंसिल के जो टॉप के बंदे जो हेड है वो हो सकते हैं। एक है स्कारलेट सेंचुरियन, एक है हमारा रामाटट और तीसरा है हमारा इमोर्टस। अब अगर बात करें इन तीनों कैरेक्टर की ना, तो ये तीनों कैरेक्टर बात करते हैं कि किस तरह से जिस kang the conqueror को उन्होंने एक्साइल किया था ना, उसको अवेंजर्स ने मार दिया है और अब उनको असेंबल होना पड़ेगा ताकि अवेंजर्स को वो हरा सके और मल्टीवर्स सागा जो उन्होंने बना रखी है, मल्टीवर्स जो टाइमलाइन उन्होंने बना रखी है, उनकी वो रक्षा कर सके। तो ये तो चीज अब क्लियर हो चुकी है कि आने वाली मूवी kang dynasty के अंदर आपको ये सारे के सारे जो कैंग्स हैं वो असेंबल होते हुए देखने को मिलेंगे और यही जो है वो हमारे अवेंजर्स से फाइट करने वाले हैं। लेकिन एक मिनट के लिए सोच के देखो कि क्या आपको नहीं लगता कि बहुत ज्यादा हौच पौच, बहुत ज्यादा kang हो जाएंगे अगर ये सारे के सारे kang जो है वो अवेंजर्स से लड़ने लग गए, तो क्या मार्वल ऐसा करेगा? The answer is no. और अब आता है इसका जवाब कि Ant-Man and the Wasp Quantumania का जो kang है वो मरा नहीं है, बिल्कुल भी नहीं मरा है, वो हंड्रेड परसेंट जिंदा है और मैं आपको बताता हूँ वो कैसे जिंदा और कैसे वापस आएगा। सबसे पहले हमें पता है कि उसने मल्टीवर्सल जो इंजन बनाया था या जो उसका कोर था जो एंटमैन ने चुराया था, kang the conqueror जो है by the end of the movie वो उसके अंदर चला गया है। लेकिन क्या इससे ये साबित हो जाता है कि kang the conqueror मर चुका है? बिल्कुल भी साबित नहीं होता। और मूवी के एंड में एंटमैन सोचता भी है और ये ऑडियंस से डायरेक्ट बात भी करता है कि क्या kang मर गया या kang जिंदा है। ये एक्चुअली में एक डायरेक्ट टीज है ऑडियंस की तरफ से, क्योंकि ऑडियंस को मार्वल बताना चाहता है कि आप अगर सोचो kang the conqueror मर गया तो वो बिल्कुल भी नहीं मरा है, वो एक्चुअली में अलाइव है और वो वापस आएगा। अब बात करते हैं वापस कैसे आएगा। सबसे पहले ये चीज हम बात कर रहे थे कि वो गया कहाँ है। क्वांटम रेल्म में छोटा होकर जाया जा सकता है, लेकिन अगर क्वांटम रेल्म में और छोटे हो गए जो कि kang के साथ हुआ है तो आप कहाँ पे जाएंगे? इसका आंसर है मेरे ख्याल से बियॉन्ड वर्ल्ड्स के अंदर। बियॉन्ड वर्ल्ड्स एक ऐसी जगह है जो कि हमें अभी तक मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स में देखने को नहीं मिली है और जो रूमर मेरे को पता है उनके हिसाब से ये बिल्कुल करेक्ट कहानी बैठ रही है और मेरे ख्याल से बिल्कुल सही मैं आपको बता रहा हूँ कि जो Kang the Conqueror Ant-Man and the Wasp Quantumania का विलन था ना, वो एक्चुअल में बियॉन्ड वर्ल्ड्स के अंदर गया है और वो बियॉन्डर्स की पावर लेकर वापस आएगा। जी हाँ, he will be back और मैं आपको बताता हूँ क्यों। सबसे पहले मार्वल के पास कोई और रीजन नहीं है इस kang the conqueror के वेरिएंट को मारने का। ये जो kang the conqueror का वेरिएंट है जो कि Ant-Man the Wasp Quantumania में आपको देखने को मिला है, ये already council of the Kang से चिढ़ता है, उनको मारना चाहता है, क्योंकि मूवी के अंदर वो बोल चुका है कि जिन्होंने मुझे एक्साइल किया है उन सबको मैं खत्म कर दूंगा। तो एक और नया वेरिएंट हमारे सामने लाना जो कि मार्वल ये बोले कि भाई एंटमैन थ्री का जो विलन वाला kang था वो नहीं है, अब एक और वेरिएंट लेकर आए हम, वो विलन है। ये बात बिल्कुल भी सेंस नहीं बनाती है और मुझे लगता है कि हाँ यही होने वाला है। अब होगा क्या, kang dynasty के अंदर आप देखेंगे कि बहुत सारे जो kang के वेरिएंट है ना वो आएंगे और एवेंजर्स के ऊपर हमला करना शुरू करेंगे। लेकिन आपको पता है कि kang the conqueror को मारना आसान नहीं है, लेकिन kang the conqueror को मारने का तरीका कौन जानता है? सिर्फ और सिर्फ kang the conqueror, और कोई भी नहीं जानता। इसलिए मुझे लगता है कि kang dynasty मूवी के अंदर जब सारे के सारे kang जो है वो बिल्कुल पागल होने वाले होंगे और एवेंजर्स जो है वो उनको हरा नहीं पा रहे होंगे, तब हमारे ये जो एंटमैन थ्री वाला kang है ना ये बियॉन्डर्स की पावर लेकर आएगा बियॉन्ड वर्ल्ड से और ये सारे के सारे जो kang के वेरिएंट है इन सबको मार देगा। इससे होगा क्या, फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी गोल्स की बात करते हैं। पहला, हमारे एंटमैन थ्री के विलन का गोल ये था कि सारे के सारे kang जिन्होंने मुझे एक्साइल किया उन सबको मार दूंगा। तो अगर ये बियॉन्डर की पावर लेकर आएगा और ये थ्योरी के अंदर काम करेगा तो सारे के सारे मर भी जाएंगे। दूसरा, वो चाहता है मल्टीवर्स पर राज करना और अगर सारे kang हरा देगा तो मल्टीवर्स पर भी राज कर सकता है। और तीसरा, सारे के सारे kang को हराने के लिए उसकी जो पावर्स है वो भी कम है, लेकिन बियॉन्डर की पावर जब उसके पास आ जाएंगी तब ये काम आराम से वो कर पाएगा। इसलिए मुझे लगता है कि एंटमैन थ्री वाला जो kang है वो रिटर्न करेगा। एक छोटी सी थ्योरी भी है, काफी लोग इस बारे में बात कर रहे हैं कि क्या जो kang the conqueror हमने एंटमैन थ्री के अंदर देखा है वही एक्चुअली में ही हू रिमेन्स तो नहीं बनेगा। देखो इसके ऊपर मैं कुछ कहना अभी नहीं कहूंगा क्योंकि अभी मुझे नहीं पता है, बट मुझे जहां तक लगता है कि ये थ्योरी सही नहीं होने वाली है। kang the conqueror जो हमने एंटमैन थ्री में देखा है वो वन हू रिमेन्स या ही हू रिमेन्स नहीं बनेगा। इसको फिलहाल यही छोड़ते हैं, बाकी फ्यूचर के अंदर इस थ्योरी पे भी एक बार बात करेंगे। अब बात करते हैं आगे क्या होगा। kang dynasty में जब सारे के सारे kang के वेरिएंट को हमारे ये एंटमैन थ्री वाला जो kang है जब वो हरा देगा बियॉन्डर्स की पावर से, उसके बाद होगी शुरू सीक्रेट वॉर्स। उससे होगा क्या, दोनों यानी kang का वेरिएंट प्लस बियॉन्डर दोनों जो है इसी मूवी के विलन होंगे। और जो रूमर हमें सुनने में आया था वो यही था कि एवेंजर्स सीक्रेट वॉर्स में जो विलन होने वाला है वो होने वाला है बियॉन्डर। और कितनी अच्छी बात होगी कि kang the conqueror को बियॉन्डर की पावर मिली। अब as a secret war villain वो वापस आया है और लास्ट जो कन्फ्रंटेशन होगा एवेंजर्स का वो बियॉन्डर के साथ होगा। कितनी अच्छी थ्योरी है। वैसे कॉमिक्स में ऐसा नहीं हुआ था, कॉमिक्स में थोड़ा डिफरेंट था। मार्वल चाहे तो इस चीज को कॉमिक्स से पूरा कॉपी कर सकता है, लेकिन मुझे लगता है कि यहाँ पर वो थोड़ा सा डिफरेंट जरूर देंगे। कॉमिक में जो बियॉन्डर्स की पावर है वो डॉक्टर डूम छीन लेता है, उसके बाद सारे के सारे एवेंजर्स से लड़ता है और होता है सीक्रेट वॉर का इवेंट। लेकिन मुझे लगता है कि मार्वल वाले बिल्कुल कॉपी पेस्ट नहीं करने वाले हैं। प्लस अभी तक हमें डॉक्टर डूम भी देखने को नहीं मिला है, तो ये थ्योरी बिल्कुल सेंस बनाती है कि वो गया है बियॉन्ड वर्ल्ड्स में। बियॉन्ड वर्ल्ड्स में सारी की सारी पावर को समझने के बाद, क्योंकि बियॉन्ड वर्ल्ड्स में टाइम कैसे चलता है हमें नहीं पता। हो सकता है जो kang the conqueror का वेरिएंट बियॉन्ड वर्ल्ड्स में गया है उसके लिए पांच हजार साल बीत जाए, लेकिन एमसीयू में पांच हजार साल ना बीते, वो सारी की सारी पावर्स को छीनने के बाद, लेने के बाद वापस आए, कैंग्स के सारे वेरिएंट को हराए, उसके बाद एवेंजर्स से भिड़े और कराए सीक्रेट वॉर्स का इवेंट। मुझे तो यही लगता है कि बेसिकली ये होने वाला है। मार्वल के पास और कोई रीजन ही नहीं है कोई और वेरिएंट दिखाने का। और अगर ये छोटे मोटे वेरिएंट जो है जैसे इमोर्टस है या फिर रामाटट है या विक्टर टाइमली है या कोई मिस्टर kang है, मिस्टर ग्रिफिन है, इतने सारे वेरिएंट है, किसको विलन बनाएगा मार्वल? मेरे ख्याल से मार्वल ने बहुत ही अच्छा विलन चुराया है एंटमैन थ्री वाला, इसी को दिखाओ और इसी को चलाओ आगे।
यही है मेरे पास अभी थ्योरी। तो thank you so much for watching this video. Comment section में मुझे जरूर बताना कि आपके हिसाब से Ant-Man and the Wasp Quantumania की एंडिंग कैसी थी, क्या ये बंदा एक्चुअली में जिंदा है या मर गया, क्या आप मेरी थ्योरी से एग्री करते हैं या नहीं करते हैं। हालांकि मेरी थ्योरी नहीं है, इंटरनेट पे चल रही है, बस मैंने बता दी है तुम्हें। मुझे जरूर बताना कि आपको क्या लगता है कि क्या ये जो थ्योरी है वो सच होगी या फिर नहीं होगी। Thank you so much again for watching this video. मैं हूं Sachin Nigam, मिलूंगा आपसे अगली वीडियो के अंदर। Bye guys, take care, love you all and have a great amazing day.